आज ही से जीवन के हर पल का आनंद उठा लो। आज ही से मन की एक नई शांति पा लो। समय आ गया बदलने का, समय आ गया कुछ करने का। अब उठा लो आनंद प्रतिदिन के जीवन का।
आनंद लो प्रतिदिन के जीवन का में स्वागत है। आज इस कार्यक्रम में हम बातें करेंगे प्रभु को अपने जीवन में प्रथम स्थान देने के विषय में। मैं सोचती हूँ हम सब जानते हैं, क्योंकि जिस समाज में हम रहते हैं और सारे दबाव और मांगे जो हम पर लाद दी जाती हैं कि यदि हम प्रभु को प्रथम रखें और जो उसकी प्राथमिकता है उसे दें, तो ये हमें एक उद्देश्य के साथ करना होगा। यदि यीशु हमारी सब बातों में प्रभु नहीं है तो वो प्रभु है ही नहीं। और मेरा विश्वास है कि प्रभु को प्रथम रखने के लिए हमें समझौते भी करने चाहिए। आज की शिक्षा का आनंद ले। आज मेरे संदेश का विषय है, <laughs> क्या यीशु आपका तात्कालिक प्रिय है या आपका प्रभु है? और मैं चाहती हूं आप निकालें मत्ती सात पद इक्कीस। परंतु हरेक नहीं जो मुझे हे प्रभु हे प्रभु कहकर पुकारता है स्वर्ग के राज्य में प्रवेश करेगा, परंतु वही जो मेरे पिता की इच्छा को जो स्वर्ग में है पूरी करता है। बातें बेकार है, यह कार्य है जो मुख्य। मैं कह सकती हूँ प्रभु तो मेरे जीवन में प्रथम है, परंतु यदि मैं ये बात सिद्ध ना करूं प्रभु को अपने कार्यों में प्रथम स्थान न देकर, जो मेरे लिए महत्वपूर्ण है जैसे पैसा, समय और निर्णय, तो ये सब कुछ केवल मुंह के वचन है। शैतान कभी नहीं चाहेगा कि प्रभु आपके जीवन में प्रथम हो। परमेश्वर जलन वाला प्रभु है। <laughs> वो भस्म करने वाली आग है और वो हर उस बात को जला देगा जो आपके और प्रभु के बीच आती है। याकूब चार पद चार। याकूब अध्याय चार पद चार और पांच। तुम अविश्वासी पत्नियों के समान हो जिनके संसार के साथ गलत संबंध है और प्रभु के साथ विवाह की वाचा को तोड़ दिया है। हम विवाहित हैं प्रभु के साथ, क्या आज आप इसे समझ रहे हैं? मेरा एक सवाल है, क्या आप विवाहित हैं या बस समय बिता रहे हैं? और आखिरी बार कब आपने यीशु को महिमा दी? आप प्रभु से मिलने वाले थे लेकिन बीच में कुछ आ गया और आप प्रभु से मिलने नहीं गए।
तुम अविश्वासी पत्नियों के समान हो जिनके संसार से गलत संबंध है और उन्होंने प्रभु के साथ विवाह की वाचा को तोड़ दिया। कि आप नहीं जानते संसार से प्रेम करना परमेश्वर से बैर रखना है। इसीलिए जो चुनता है कि संसार का मित्र बने वो परमेश्वर के विरोध में खड़ा होता है। आप एक कदम संसार में और दूसरा परमेश्वर के राज में रखकर खड़े नहीं हो सकते। आपको अपना मन बनाना होगा यदि आपको प्रभु की सेवा करनी है तो। यदि आप एक पूर्णकालीन मसीह बनना चाहते हैं तो आप हर दूसरे व्यक्ति के समान नहीं हो सकते। बाइबल कहती है हमें धार्मिकता के भूखे और प्यासे रहना है और हमें पूरी तरह संतुष्ट होना है। परंतु मत्ती के इसी अध्याय में इस प्रकार लिखा है कि धर्मी लोग सताए जाएँगे। मैं दोबारा इसे कहना चाहती हूँ, यदि आप प्रभु की सेवा जोश के साथ करेंगे जैसा प्रभु चाहता है, हर कोई इसे पसंद नहीं करेगा। आपको कष्टदायक न्याय सहना होगा, कुछ आलोचना भी, और ऐसे कुछ लोग भी होंगे जो आपके विषय कहेंगे और शायद वो आपके परिवार के ही हों और वे बस उसका एक भाग ही है जो आप सहेंगे प्रभु के साथ संबंध बनाए रखने के लिए। ऐसा सभी के साथ होता है। यदि मुझे प्रताड़ित करने की बजाय मुझे प्रताड़ित नहीं किया जाता तो मैं चिंतित रहती। यदि आप शैतान की ओर ध्यान न दें तो वो भी आप पर ध्यान नहीं देगा। याकूब अध्याय चार पद पांच, क्या तुम ये समझते हो कि पवित्र शास्त्र व्यर्थ कहता है जिस आत्मा को उसने हमारे भीतर बसाया है, क्या वो ऐसी लालसा करता है कि जिसका प्रतिफल डाह हो? आपके जीवन साथी की क्या प्रतिक्रिया होगी यदि आप उनसे कहें कि आप उन्हें प्रेम करते हैं, परंतु अधिक समय आप किसी दूसरे के साथ रहते हैं, दूसरे के विषय सोचते हैं, दूसरे के बारे में बातें करते हैं? यदि प्रभु हमारे जीवन में प्रथम है तो उसी के बारे में सोचें। हम्म। आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो आप करते हैं उसके विषय में वो क्या सोचता है। आपके हर निर्णय, मेरे विचार से यीशु वो प्रथम व्यक्ति होना चाहिए जिससे आप सुबह उठकर बातें करें, और जो आखिरी व्यक्ति जिससे हम रात में बातें करें वो यीशु होना चाहिए। और यदि मध्य रात्रि में हम उठे तो हम उसी से बातें करते रहें। भजन सत्रह पंद्रह में एक वचन है जो मैं पढ़ नहीं पाई, परंतु एक अद्भुत वचन है। वो कहता है, मैं पूरी तरह से संतुष्ट होऊँगा जब मैं जागूँगा, और जब मैं जागूँगा तो धर्मी होकर तेरे मुख का दर्शन करूँगा। जब परमेश्वर के साथ आपका संबंध गहरा होता है और आप प्रभु को खोजने की आत्मिक आदत डाल लेते हैं जिसके लिए आपको अब कोशिश नहीं करना है, आप उठेंगे और कहेंगे, मैं तुझसे प्रेम करता हूं प्रभु, तुझसे प्रेम करता हूं, तू अद्भुत है प्रभु, हालेलुया। तब आप पूरी तरह से संतुष्ट रहेंगे, ऐसा बाइबल कहती है। ये अनुशासन है। शुरू में आपको अनुशासित होना पड़ेगा, परंतु बाद में ये एक आदत बन जाएगी। मुझे ब्रश करने के लिए लिखना नहीं है कि खाना खाने के बाद मुझे ब्रश करना है। मैं बस ऐसा करती हूं। मैं उसके बारे में सोचती नहीं, मुझे करना है। ये एक आदत है जो मैंने बनाई है। मुझे स्वयं को याद दिलाने की आवश्यकता नहीं कि बाहर जाने से पहले मुझे कपड़े पहनना है।
ये एक आदत है जो मैंने बनाई। आमीन। मुझे अपने को मेकअप करने के लिए याद दिलाने की जरूरत नहीं, ये एक आदत है जो मैंने बनाई। खाना खाने के लिए मुझे याद नहीं दिलाना पड़ता। आमीन। मैं आपको बताऊं, क्या आज दिन के भोजन के लिए कल सुबह से मैं योजना बना रही हूं? मैं जानती हूं मैं कहां जा रही हूं। हमारी टेबल जमी हुई है और हमारे पास योजना है, क्योंकि ये हमें करना अच्छा लगता है। जब ये सभाएं समाप्त होंगी, मुझे खुशी होती है परिवार के सदस्यों के साथ कहीं भोजन करने जाऊं और ये मुझे अच्छी ताजगी देता है। जब आप कुछ करना चाहते हैं, आप योजना बनाते हैं उसके लिए। यदि आप प्रभु के साथ समय बिताना चाहते हैं, आप उसके लिए योजना बनाएंगे। आप समय का इंतज़ार नहीं करेंगे और यदि कुछ समय निकल जाए और आपके पास करने को कुछ न हो तो आप प्रभु के साथ समय बिताएंगे। आमीन। मैं कल के विषय सोच रही थी और मैंने सोचा कि मैं कल डेव के साथ समय बिताऊंगी और उनके साथ बैठकर कॉफ़ी पीऊंगी, घर से बाहर खाने जाएंगे, थोड़ी शॉपिंग करेंगे और हम दोनों साथ-साथ रहेंगे। जानते हैं, हमें ऐसी योजना बनानी चाहिए यीशु के साथ दिन बिताने के लिए। मैं अगले हफ्ते कुछ दिनों के लिए बाहर जा रही हूँ, सिर्फ मैं और प्रभु, पाँच दिन सिर्फ प्रभु के साथ। मैं उसकी बाट जो रही हूँ और मैं कुछ पुस्तकें लूँगी अपने साथ, मैं कुछ संदेश भी लूँगी जिन पर मुझे काम करना है और मैं किसी और को नहीं देखना चाहती। <laughs> मैं सिर्फ घर पे ही रहूँगी, बिल्कुल शांत और आराधना करते और संगीत सुनकर और प्रार्थना और अध्ययन करूंगी। और मुझे इसकी ज़रूरत है उस अलग किए जाने की जो मैं परमेश्वर के साथ बिताऊंगी। साल में कई बार मुझे ऐसे समय की ज़रूरत है ताकि मैं ताजगी महसूस कर सकूं। एक योजना बनाए उसके साथ समय बिताने के लिए। आप क्या प्रतिक्रिया करेंगे जब आपका जीवन साथी कहे मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूं और मैं खुश हूं कि आप विवाहित हैं या विवाह से पहले आपकी मंगनी हो चुकी है, और वो व्यक्ति जिसके साथ आपका विवाह होने वाला है आपसे कहे कि मैं तुमसे प्रेम करता हूं, शादी करना चाहता हूं और पंचानवे प्रतिशत विश्वसनीय योग्य रहूंगा। आप शायद कहेंगे सब भूल जाओ, अर्थात पंचानवे प्रतिशत, और मैं आपसे सिर्फ पांच प्रतिशत की छूट ही चाहती हूं। <laughs> क्या यदि आपका पति कहे मैं पूरी तरह से विश्वास योग्य रहूंगा साल के तीन सौ साठ दिन, परंतु मुझे साल के सिर्फ पांच दिन चाहिए कि मैं जो चाहे वो करूं बिना किसी सवाल जवाब के? हम जानते हैं हम ऐसा नहीं कर सकते, तो फिर हम क्यों ऐसा सोच लेते हैं कि प्रभु हमारे कभी-कभी आज्ञा मानने से और उसे अपने जीवन में थोड़ा बहुत समय दे देने से वो संतुष्ट हो जाएगा? आ आ सब चिल्ला कर कहे मुझे प्रभु को प्रथम रखना है। यीशु का पूरा प्रभुत्व होना चाहिए, ना कि कभी-कभी, वो भी तब जब जब हमारी भारी जरूरत हो। मेरे पास आपके लिए समाचार है, आप हमेशा जरूरतमंद हैं, परंतु आपने कभी ये सोचा नहीं।
एक बार कई दिन पहले प्रभु ने मुझसे कहा, जो कई वर्षों तक लाभदायक रहा, उसने कहा, जानती हो Joyce, यदि लोग इच्छुक होकर मुझे ढूंढें तो वो उतने ज़रूरतमंद नहीं होंगे जितना कि उनकी परिस्थितियों में वो लोग होते हैं। इसलिए मैं हमेशा प्रभु से कहती, मैं ज़रूरतमंद हूँ प्रभु, मैं आपको अपने जीवन में पहला स्थान देना चाहती हूँ। मैं केवल कठिन क्षणों में ऐसा नहीं करती, मैं हमेशा ऐसा करती हूँ। देखिए पहला कुरिन्थियों छह, हम देखेंगे पद उन्नीस और बीस, पहले कुरिन्थियों छह के उन्नीस और बीस। क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारी देह पवित्र आत्मा का मंदिर है जो तुम में वास करता है? वाह वाह वाह। परमेश्वर आप में रहता है, आप प्रभु का घर हैं। हमें प्रभु के मन में झांकना चाहिए। हम अक्सर ये सोचते हैं कि प्रभु आसमान में कहीं है, परंतु वो आप में वास करता है, वो आपके अंदर रहता है। जहां भी आप जाते हैं वो जाता है, जो कुछ आप करते हैं उसे करना पड़ता है, उसे आपकी सारी बातें सुननी पड़ती हैं। <laughs> हम्म हम्म हम्म। क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारी देह पवित्र आत्मा का मंदिर है जो तुम में वास करता है, जिसे तुमने परमेश्वर से दान में पाया है? और देखें ये आखिरी वचन को, तुम स्वयं के नहीं हो। <laughs> बंद करो ये दिखावा कि तुम्हें पूरा हक है अपने अनुसार जीवन जीने का। आपको कोई अधिकार नहीं अपने हिसाब से जीवन जीने का, और आप एक भद्दा कार्य कर रहे हैं। आप दाम देकर मोल लिए गए हैं, खरीदे गए हैं मूल्यवान वस्तु द्वारा, और दाम दिया गया है आपके लिए ताकि आप उसके बने। सब कहे मैं परमेश्वर का हूं। <laughs> वाह, मैं आपकी बेटी हूं प्रभु, आप मेरा ध्यान रखें। मैंने बहुत पहले प्रभु से कहा, यदि मैं आपसे संबंध रखती हूं प्रभु तो मैं आपकी हूं और आप ही मुझे संभालें। मैं चाहती हूं आप मेरी मदद करें ठीक से तैयार होने में। मैं अच्छा दिखना चाहती हूं। यदि मेरा संबंध आपसे है हम्म तो मैं चाहती हूं कि ये दिखे। <laughs> मुझे ये अच्छा लगता है। देखिए, कभी-कभी हमें सिर्फ उसके वचनों को पढ़ना है। <laughs> मैंने किंग जेम्स वर्शन में 1300 ऐसे पद ढूंढे जिनमें पढ़ना या निहारना शब्द इस्तेमाल हुआ है। निहारने का अर्थ है टकटकी लगाना, किसी भी वस्तु को बारीकी से देखना। <laughs> जब मैं सुबह उठती हूं, आपकी ओर निहारती हूं और मीठी बातें करती हूं। एक बात मैंने चाही प्रभु की ओर, वो ये कि मैं उसे खोजूं कि उसकी सुंदरता को मैं निहारूं और उसकी उपस्थिति में जीवन के सारे दिनों में बनी रहूं। आए उसकी वचन को निहारें। तुम स्वयं के नहीं हो, तुम स्वयं से संबंध नहीं रखते। बंद करें जो आप करते रहे हैं। आप दाम देकर मोल लिए गए हैं, आप खरीदे गए हैं यीशु के बहुमूल्य लहू के द्वारा। आप उसके बनाए गए हैं, इसीलिए इसीलिए आइए उसका आदर करें और उसे महिमा दें अपने इस जीवन काल में। निर्गमन 20, तू मुझे छोड़ दूसरे को ईश्वर करके ना मानना। व्यवस्था विवरण 4:24 कहता है, हमारा प्रभु भस्म करने वाली आग है, एक जलन रखने वाला प्रभु। और जो कुछ भी हम प्रभु के सामने रखते हैं वो उसे या तो हटा देता है या फिर सुलझाता है। शायद हमारा कार्य हमें परमेश्वर से दूर रखता है, प्रभु उस कार्य को हटा देगा। यदि आप कार्य करते हैं और प्रभु को प्रथम रखते हैं तो ठीक है, परंतु कोई भी बात जो आपको प्रभु से दूर करती है तो प्रभु उसे ठीक करेगा या उसे हटा देगा। जब 70 के दशक में प्रभु ने मुझे सेवकाई के लिए बुलाया, मैं पूर्णकालीन रूप से कार्य करती थी, जो मेरा अधिक समय लेता था। मैंने खूब पैसे कमाए। प्रभु मुझसे धीरे-धीरे बात करने लगा और वो चाहता था कि मैं अपना व्यवसाय छोड़कर तैयारी शुरू करूं अपनी सेवकाई के लिए। मेरे पास पैसे नहीं थे कि बाइबल कॉलेज जा सकूं। मेरे 3 छोटे बच्चे थे। अपना काम मैं छोड़ नहीं सकती थी, क्योंकि मेरे कार्य छोड़ने का अर्थ था कि आय से ज्यादा बिल भरना। आप जानते कैसा होता है जब प्रभु कार्य करता है, थोड़े दिन बीतने पर आप और ज्यादा महसूस करने लगते हैं। जब प्रभु आप में कार्य करता है, वो एकदम से चला नहीं जाता, वो बैठ जाता है। आप उसे नजरअंदाज कर सकते हैं, परंतु वो फिर आ जाता है। कुछ ऐसा ही मेरे साथ हुआ जब प्रभु ने मुझसे बातचीत की, क्योंकि वो ठहर जाता है, <laughs> ठहर जाता है। मुझे नौकरी छोड़ने से डर था, इसलिए मैंने वो नौकरी छोड़कर एक दूसरी आंशिक नौकरी ढूंढ ली, अंशकालिक आज्ञाकारिता।
वो मेरा अंशकालिक प्रेमी था, मेरा प्रभु नहीं। मैंने ये अंशकालिक नौकरी पाई और वास्तव में मैं और एक और लड़के उस नौकरी को कर रहे थे। मैं तीन दिन का कार्य करती थी, एक हफ्ते और दूसरे हफ्ते के दो दिन, और वो छुट्टी पर रहती थी, और हमने इस तरह अपना कार्य बांटा। कहानी को छोटा बनाकर कहूँ, ऐसे में कई महीने लग गए। कैसे कभी-कभी हम जानते कि हमने पूरी रीति से प्रभु की आज्ञा पालन नहीं किया, परंतु अब सोचते हमने कुछ बलिदान दिया है, शायद मैंने जो आपने चाहा वो सब नहीं दिया, परंतु देखो मैंने क्या दिया। <laughs> कम ऑन now. कितनी बार हम प्रभु की आज्ञा पालन की जगह बलिदान करते हैं और फिर घमंड करते हैं क्योंकि हमने ये दे दिया, परंतु प्रभु इसे प्रसन्न नहीं है क्योंकि जो उसने मांगा हमने उसे नहीं दिया। <laughs> हम सोचते हैं हम बहुत कुछ करते हैं, हम प्रभु को वो नहीं देते जो उसने मांगा, परंतु हम उसे कुछ और दे देते हैं और सोचते चूंकि हमने इतना बड़ा बलिदान दिया है तो प्रभु को खुश होना चाहिए। प्रभु, मैं अंशकालिक रूप से कार्य कर रही हूं, उसने मुझे ऐसा नहीं कहा था, उसने मुझे कहा था कि मेरी नौकरी छोड़ दूं। मुझे अपनी अंशकालिक नौकरी से निकाल दिया गया। मैं एक अच्छी कार्यकर्ता थी, परंतु मुझे निकाल दिया गया बिना किसी वजह के, मुझे निकाल दिया गया। और जानते हैं, मुझे समझ आ गया कि ये प्रभु है और मुझे लगा वो मुझसे कह रहा है, या तो तुम मेरे कहने के अनुसार कार्य करोगी या फिर बिल्कुल नहीं करोगी। न जाने प्रभु मुझे ऐसी स्थिति में क्यों रखना चाहता है जहां मेरे पास महीने के खर्च के लिए भी पैसे नहीं थे, परंतु आज जब मैं मुड़ के देखती हूँ और मैं जानती हूँ प्रभु ने ऐसा क्यों किया, क्योंकि मुझे सीखना था परमेश्वर पर विश्वास रखना। मुझे इस अनुभव से गुजरना था कि मेरे मोजों, मेरे कपड़ों और मेरे बच्चों के जूतों के लिए मुझे परमेश्वर पर विश्वास करना है, क्योंकि मेरी पूरी जिंदगी मैंने अपना ख्याल खुद रखा। किसी ने भी मेरे लिए ऐसा नहीं किया। मैं कार्यरहित और अपमानजनक वातावरण में रहती थी, इसलिए मैंने तेरह साल की उम्र से काम आरंभ कर दिया। और मैंने किसी से भी कभी कुछ नहीं मांगा, क्योंकि मैंने बहुत जल्दी सीख लिया था कि यदि आप कुछ मांगे और वे आपके लिए करें तब वे आपको वापस चाहते हैं, और जिस तरह का काम वे मुझसे चाहते हैं मैं उनको नहीं देना चाहती हूँ। इसलिए मैंने बहुत ही जल्दी सीख लिया कि किसी से कुछ ना मांगो। मैंने सिर्फ काम किया और अपनी देखभाल की। जानते हैं, मैं खुद की देखभाल करते हुए बड़ी हुई और मेरे पास हमेशा थोड़ा सा अलग रहता था यदि आवश्यकता पड़ जाए उस समय के लिए। मैंने कहा मैं प्रभु पर निर्भर थी, परंतु हमेशा थोड़ी सी अलग योजना रहती थी। मैं गिर नहीं सकती थी क्योंकि यदि आप परमेश्वर के द्वारा नहीं भी चले, जो मेरे पास यहां कुछ मदद रहती थी। आमीन। परमेश्वर ने पूर्ण रूप से मुझे उस पर निर्भर होना सिखाया, पूर्ण रूप से विश्वास करना। उसने जो मैंने रखा था उसे छीन लिया, जिस पर मैं विश्वास रखती थी, क्योंकि मैं उसकी नहीं सुनती थी। वो मेरे जीवन के बहुत ही कठिन परंतु बहुत ही अद्भुत वर्ष थे।
हर महीने बिल के चुकता के लिए हमें चमत्कार की जरूरत थी। मैं एक छोटा बाइबल समूह अध्ययन लेती थी, परंतु कुछ प्राप्त नहीं होता था। लोग मुझे जानते थे और यीशु के समान जब लोग आपको जानते हैं, वे उस कार्य का आदर नहीं करते जहां प्रभु ने आपको रखा, और इसलिए वे सहायता दिखाने में रुचि नहीं रखते थे और प्रभु भी नहीं चाहता था कि ऐसा हो। मैं चाहती थी, परंतु प्रभु नहीं चाहता था। कितनी अद्भुत बात है ना, जब हम लोगों पर गुस्सा होते हैं कि वे हमारी सहायता नहीं करते जो उन्हें करना चाहिए, परंतु परमेश्वर उन्हें रोकता है क्योंकि वो नहीं चाहता कि हम उन पर निर्भर हों। परमेश्वर ने मुझे सिखाया कैसे उस पर भरोसा रखूं, ना कि दूसरों पर कि मेरी सहायता करें। और वो चाहता था कि मैं सेवकाई करना सीखूं बिना कुछ पाने की अपेक्षा किए। वो एक शुद्धिकरण का समय था मेरे लिए। आपको प्रभु के राज्य के लिए काम करने की कोई कीमत नहीं लेनी है। आपको सब कुछ करना है बस इसलिए क्योंकि आप प्रभु से प्रेम करते हैं और उसका कार्य करना अद्भुत है। आमीन। लोगों को इसका लाभ नहीं उठाना है, परंतु आज एक दूसरी समस्या, आधे समय यदि कोई गीत लिखता है और वे आपको गीत गाते हुए सुन लेते हैं और आपने उन्हें लाभ नहीं दिया तो वे आप पर मुकदमा करना चाहेंगे। ऐसी कुछ बातें हैं जो गलत हैं। आमीन। जो कुछ हमारे पास है प्रभु की ओर से है और वो उसके राज्य के लिए है। जैसा मैंने कहा, हमें दूसरों से लाभ नहीं उठाना चाहिए। जो अपनी जीविका गीत लिखकर और रिकॉर्ड द्वारा कमाते हैं, हमें उनके साथ आदर के साथ पेश आना चाहिए। मैं बस इतना कहना चाह रही हूं कि हमें पैसे कमाने के धुनी नहीं होना है और ऐसी बातों के लिए छोटा नहीं बनना है। हालेलुया। मुझे याद है वो लिखी हुई बातें जिनके लिए मैंने प्रभु पर विश्वास किया। प्रभु, मुझे नया पेन चाहिए और मुझे थोड़े नए बर्तन चाहिए और मेरे बच्चों के लिए टेनिस जूते चाहिए, और मैं गैरेज सेल के लिए जाती हूँ और वहाँ वो जूते हैं जिनकी कीमत पच्चीस सेंट्स हैं, और मैं कह रही कि ओह, वो तो प्रभु था। डेव, मुझे बिल्कुल नए टेनिस के जूते मिले, बच्चों के नाप के पच्चीस सेंट्स में बहुत अच्छे हैं। मैं गैरेज सेल में जाती हूँ और मेरे पास तीन डॉलर है, और जब मैं वापस आऊंगी कुछ लेकर जो एक खजाने के समान है। आमीन। सचमुच वो एक बड़ा दिन था जब मैंने गैरेज सेल से छुटकारा पाया। मैं इसे हीन भावना से नहीं देख रही, परंतु आप जानते हैं, एक राजा की बेटी होने के नाते मैं नहीं सोचती मुझे सेल से खरीदनी करनी होगी जीवन भर। लेकिन जैसे मैंने कहा, मैं उसे तुच्छ नहीं समझती, यदि आपको मजे आते तो आप जो चाहे करें, परंतु मैं उससे थक गई थी। वहां जाना और वहां से लाना ये अधिक कार्य था।
मैंने प्रभु से एक बार बर्तन धोने वाले कपड़े के लिए विश्वास किया और मैं जो बता रही हूँ वो सत्य। एक दिन दरवाजे की घंटी बजी और एक स्त्री जिसे मैं जानती थी आई, अच्छी तरह से नहीं, परंतु उसने कहा मुझे आशा है तुम मुझे एक कठोर मजाक करने वाली मूर्ख नहीं समझोगी। परंतु जब आज मैं प्रार्थना करी थी मुझे लगा कि परमेश्वर मुझसे कह रहे थे कि आपके लिए बारह नए बर्तन धोने के कपड़े लाने को, और मैं हवा में उड़ने लगी। ओह वाह, ये प्रभु है, ये प्रभु है, प्रभु आप बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं प्रभु। <laughs> मैं बहुत सी बातें बता सकती हूँ। एक बार मैंने प्रभु पर एक नई शमीज के लिए विश्वास किया और मुझे वो शमीज पत्र द्वारा प्राप्त हुई और स्त्री ने लिखा, प्रभु दो महीने से मुझे कह रहा है कि मैं आपको ये खरीद कर दे दूं। <laughs> मुझे आशा है आप मुझे पागल नहीं समझेंगे, परंतु मुझे प्रभु की आज्ञा माननी है। आमीन। हमें प्रभु को खोजना है हर समय, न केवल उस समय जब हम जरूरतमंद हों और हमें उससे कुछ आवश्यकता हो। मेरा विश्वास है हमें हर समय उसके लिए रहना है, क्योंकि हम वास्तव में हैं भी। परमेश्वर सब बातें संभालता है और मुझे आश्चर्य होता है ये सोचकर यदि कुछ क्षणों के लिए मेरे जीवन या सेवकाई से दूर हो जाए प्रभु, तो सब कुछ मुझ पर टूट पड़ेगा। और हम बड़ी आसानी से इस परीक्षा में पढ़ सकते हैं कि जब हमें ज़रूरत हो तभी हम उसे खोजें। परंतु मेरा विश्वास है कि हमारे आत्मिक बढ़ोतरी में एक मुड़ाव आता है जब हम अपने हर समय में प्रभु को खोजने लगते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा, और जैसे विश्वास योग्यता से अच्छे समय में हम खोजते हैं वैसे ही कठिन समय में भी। और ऐसा करने के लिए हमें प्रभु को प्रथम रखते हुए अपने जीवन में बीज भी बोना है।